प्रिय बच्चों, पार्ट वन वीडियो में आप हमारी भाषा ये पाठ पढ़ चुके हैं, जिसका, जिसमें आपने भाषा और भाषा के दो रूप, जिसमें मौखिक भाषा और लिखित भाषा के बारे में आपने पढ़ा। तो अब ये पार्ट टू वीडियो में इसका कुछ प्रश्नोत्तर है, जिसमें अनेक प्रकार के प्रश्न प्रश्नोत्तर है, यानी सभी प्रकार के प्रश्नोत्तर दिए गए हैं, जिसमें है पाठ की समझ में क्वेश्चन नंबर वन में कि इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यानी पाठ से यहाँ कुछ प्रश्न पूछे गए हैं जो पाठ के अनुसार इसका उत्तर देना है। तो क्वेश्चन नंबर वन का क में है कि माँ ने पहले किसे पुकारा? तो पाठ के अनुसार इसका उत्तर होगा कि माँ ने सब पहले मोनू को पुकारा। इसके बाद ख में है कि माँ ने बाद में किसे अंदर आने को कहा? तो इसका जवाब होगा यानी पाठ के अनुसार कि माँ ने बाद में रीमा को अंदर आने के लिए कहा। अब इसके बाद है इसमें भाषा की समझ। भाषा की समझ में है, यानी यहाँ पे भाषा की समझ का मतलब होता है यानी कुछ प्रश्नोत्तर जो व्याकरण से पूछे जाते हैं। तो इसमें क में है कि हम डैश अपनी बात कहते हैं। तो यहाँ पे दो विकल्प दिए गए हैं, यानी हम जो है अपनी बात बोलकर कहते हैं या पढ़कर कहते हैं। तो हम अपनी बात को बोलकर कहते हैं, तो हम बोलकर अपनी बात कहते हैं, ये यहाँ पे बोलकर सही उत्तर होगा। इसके बाद ख में है हम डैश अपनी बात बताते हैं। तो हम यानी सुनकर अपनी बात बताते हैं या लिखकर अपनी बात बताते हैं। तो हम सुनकर अपनी बात बताते हैं, यानी हम सुनकर अपनी यानी दूसरों की बात को समझते हैं, इसलिए यहाँ पे होगा कि हम लिखकर अपनी बात बताते हैं। तो यानी हम अपनी बात बताने के लिए या तो बोलकर किसी को बताएँगे या तो लिखकर बताएँगे। तो यहाँ पे सुनकर नहीं होगा बल्कि लिखकर सही उत्तर है। इसके बाद है भाषा की परख। भाषा की परख में है यानी टेस्टिंग द लैंग्वेज, यानी भाषा की परख यानी वहाँ पे भाषा की जांच करना। तो इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री में है कि सही उत्तर चुनिए। इसमें भी दो विकल्प दिए गए हैं और दोनों विकल्प में से सही उत्तर को चुनना है। तो क में है लिखी हुई बात को हम सुनते हैं, लिखी हुई बात को हम पढ़ते हैं। तो बच्चों आप ध्यान दिए होंगे कि हम यानी किसी की बात को जब हम सुनते हैं यानी यानी कोई अपनी बात को प्रकट करता है तो उसको हम सुनकर समझते हैं। तो यानी लिखी हुई बात को हम सुनते नहीं हैं बल्कि लिखी हुई बात को हम पढ़ते हैं। अगर कहीं पे कुछ लिखा हुआ रहता है तो उसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, उसको पढ़ते हैं। तो ये यहाँ पे इसका सेकेंड ऑप्शन सही होगा। इसके बाद ख में है कि बोली हुई बात को हम सुनते हैं और सेकेंड ऑप्शन है इसका कि बोली हुई बात को हम पढ़ते हैं।
तो किसी के द्वारा बोली हुई बात को हम क्या करते हैं? या यदि हमारे सामने अगर कोई कुछ बोल रहा है तो उसकी बात को हम क्या करते हैं? सुनकर समझते हैं, यानी बोली हुई बात को हम सुनते हैं। ये सही उत्तर होगा, क्योंकि बोली हुई बात को हम पढ़ते हैं, ये गलत है, क्योंकि हम बोली हुई बात को नहीं पढ़ सकते हैं, लिखी हुई बात को पढ़ते हैं। तो बोली हुई बात को हम केवल सुनते हैं। तो ये इसका ये सही उत्तर है। तो पाठ एक में बस इतना ही। धन्यवाद।